सर्दियाँ यानी कि तरह तरह की ढेर सारी सब्जियाँ और उनसे बनने वाले तरह तरह के सूप। तो आज हम बनाएंगे sweet corn soup. तो hello friends, welcome back to my channel Shruti bakers. Friends, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो टाइम वेस्ट न करते हुए रेसिपी को हम शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक मिक्सी का जार ले लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे हम sweet corn. तो मैंने यहाँ पे आधा कप sweet corn लिए हैं और मैंने यहाँ पे फ्रोज़न sweet corn लिए हैं। मिक्सी के अंदर डाल के चौथाई कप पानी डालेंगे और इसका हम एक फ़ाइन प्योरे बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो प्योरे है बन के रेडी हो गया है। अब इसको हम साइड रख देते हैं। सूप बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है। यहाँ पे हम एक चम्मच oil डालेंगे। oil के साथ आधा चम्मच इसमें हम butter डालेंगे और इन दोनों को हम थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। जैसे ही तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच कटा हुआ लहसुन। इसको हम थोड़ी देर रोस्ट कर लेंगे। लहसुन का टेस्ट सूप के अंदर बहुत अच्छा आता है, इसलिए आप ज़रूर डालिएगा। अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी एक cup sweet corn. Sweet corn भी हम अच्छी तरह से इसमें एक से डेढ़ मिनट के लिए रोस्ट कर लेते हैं, जिससे कि butter और लहसुन का जो टेस्ट है sweet corn के अंदर अच्छी तरह से चला जाए। यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट करीब हो गया है। sweet corn यहाँ पे अच्छे से फूल गए हैं। बस इतना ही यहाँ पे हमें इनको रोस्ट करना है। अब इसमें हम बाकी की सब्जियाँ ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा कप पत्ता गोभी, आधा कप गाजर, आधी शिमला मिर्च को भी कट करके डाल दिया है। सब्जियाँ यहाँ पे बारीक चॉप करनी है और सारी सब्जियों को sweet corn के साथ एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें यहाँ पे सौटे कर लेना है। एक से डेढ़ मिनट के बाद जब सब्जियाँ थोड़ी सी सौटे हो जाएंगी, फिर इसमें हम sweet corn का बना हुआ प्योरे डाल देंगे। प्योरे डालने से सूप में क्रीमीनेस आएगी और थिकनेस आएगी, इसलिए हमने यहाँ पे ऐड किया है। प्योरे को भी हम सब्जियों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और जैसे ही यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा, इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दो ग्लास पानी ऐड किया है। अगर आप इसको नाप से ऐड करोगे तो मैंने यहाँ पे 400 सौ एम एल पानी डाला है। अब दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर को पानी की स्लरी बना के इसमें हम डाल देंगे, जिससे कि हमारा जो सूप है थिक होगा और इसको हम लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे। और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़े से मसाले। तो मैंने यहाँ पे डाला है आधा चम्मच नमक, एक चम्मच चीनी और आधा चम्मच इसमें डाला है मैंने काली मिर्च का पाउडर। मेरे पास काली मिर्च थी इसलिए मैंने काली मिर्च डाली है, आप सफ़ेद मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और इस सूप को हम धीमी आंच पे कुक होने देंगे। जैसे ही थोड़ा सा सूप जो है उबलने लगेगा, आप देखोगे साइड में इसमें झाग आने लगेंगे, तो आप धीरे धीरे इसमें से इस तरह से झाग निकालती जाइए और सूप को धीमी आंच पे पाँच से सात मिनट के लिए बॉयल होने दीजिए, जिससे कि सूप जो है अच्छी तरह से पक जाएगा तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट देगा। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़े से स्प्रिंग ऑनियन के पत्ते और इसको मिक्स कर देंगे।
अब इसमें लास्ट में हम डालेंगे आधा चम्मच butter, जो कि बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा, इसलिए ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो लीजिए यहाँ पे हमारा सूप बनके रेडी है। चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो हमारा sweet corn soup बनके एकदम से रेडी है। आप इसको गरम-गरम ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स, आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। फिर से मिलूंगी नई रेसिपी के साथ। Thank for.